बीते 14 मार्च को यूपी के मिर्जापुर में मिले 3 शवों का खुलासा हो गया है मिर्जापुर के चुनार थाना इलाके के 13 हत्याकान का खुलासा करते हुए पुलिस के हाथ बड़ी काम्याबी लगी है बिहार में हत्या करके शवों को उत्तरप्रदेश के मिर्जापूर में फेकने वाले चार बदमाशों को भी पुलिस ने गरफतार कर लिया है पुलिस की माने तो पिंटु की हत्या की योजना बहुत पहले ही बना ली गई थी उसके साथ आने वाले राजकुमार और ओमकार की भी गोली मार कर ही हत्या की गई थी बिहार के रोताश में रहने वाले हिस्ट्री शीटर पिंटू ने अपने मामा के लड़के की हत्या कर दी थी जिसका बदला लेने के लिए पिंटू की हत्या की गई है अब सबको अगत ही है कि दिनांग 14-3-2021 को थाना चुनार छेतर में तीन डेड़वाडी बरामद हुई थी और उनकी सिनाक भी उसी दिन हो गई थी ये तीनों बिहार के रहने वाले थे इस घटना का नापराण करना हम लोगे बड़ी चुनोती पों थे इसके अनापराण के ल मेनोल इंडिलिजन्स, सरविलांस या अन्य माद्यम से घटना में आज घटना संबंदें चार विक्तुब गिरफतार किया गया और घटना का सफल आनपन किया गया है इस घटना आपसी रंजिस में पूर्व योजना के ताहत हुई है जो इसकी योजना पहली बनाए गई थी मिर्टक पिंटू का आप राधी की तिहाश है और वहां के हत्या में वांशित है उसने कृष्ट बहादूर के लड़के की हत्या की थी उसी के कराण क्रिश्व भादूर के घरवालों ने जिसमें आप देख रहे हैं अनिर्गी रफ्तार है क्रिश्व भादूर का छोटा भाई है उन्होंने एक योजना के थाथ और सबका गुड बना करके आपसी विचार उमर्श के बाद घटना सब बुला करके इन तिनों के हत्या करते हैं इनका दूर का रिलेशन है इनका दूर का रिलेशन है यह बताया जाता है कि पिंटू ने जिसकी हत्या की थी उनके मामा का लड़का है जो हत्या हुई थी यह कोचे स्थाना छेत्रे बिहार में और शैलाज गाओं की आसपास घटना सर्व बताया गया है जहां इनकी हत्या की गई बुलाक इनको दावत के वहां ने बुलाया गया था और वहीं गोली मारकर के हत्या करते हैं सौ सर्व ले आया गया था है सौ सर्व ने करके चले है रात में और रात में सो लेकर के चले और भववा यूपी बाड़र में आये हैं चुकि इसमें अभियुक्त विकास राय है वो बनारश का रहने वाला है बनारश में भी रहता है तो उसको सारे रास्तों की जानकारी है और में रोड से नहों करके लिंक रोडू से हो करके आया है और उसने यहाँ पर ड़बाड़ी फेक दिया आपको बता दे पिंटू की हत्या करने के लिए उसे दावत पर बिहार के एक पोचस स्थाना के सैलास गाउं में बुलाया गया था जिसमें वो अपने साथ दो और राजकुमार और ओमकार को लेकर पहुँचा था जिसके बाद योजना के तहर तीनों को गोली मार दी गई उस पर तीन बिहार तो चोथा वारन असी का रहने वाला है साथ ही पुलिस ने बताए कि बदमाशों के पास से असला और जिंदा कार्तूस बरामत किया गया है कानूने कारवाई करते हुए उन्हें जेल भेज दिया गया है साथ हत्याकान का खुलासा करने वाली टीम को 25,000 रु के लिए नितिन अवस्ती की रिपोर्ट